Hello guys, welcome to Chemistrycatalyst one shot one question series के इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं classification of element and its periodicity chapter का क्वेश्चन जो कि कुछ इस प्रकार है। Match the oxide given in column one with its property given in column two, यानी कॉलम वन और कॉलम टू क्या करना है, मिलाना है। तो चलिए देखते हैं। देखिए अक्सर क्या होता है इस तरह के क्वेश्चन में स्टूडेंट इसलिए परेशान हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि मुझे सारे यहाँ पे जितने भी ऑक्साइड्स दिए हुए हैं सबका प्रॉपर्टी मुझे पता नहीं है। देखिए यहाँ सबका प्रॉपर्टी पता ना हो तो इसके लिए ज्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपको एटलीस्ट दो का भी प्रॉपर्टी पता है ना तो आप आंसर तक पहुंच सकते हैं। देखिएगा किस तरह से। देखिए सोडियम, अब मैंने आपको बार बार बताया है कि जो भी मेटल ऑक्साइड होता है, इस ट्रिक को देखिए बड़ा ध्यान से, मेटल ऑक्साइड। अब पहले क्या हम लिखते हैं जनरली मेटल, देन आफ्टर क्या नॉन मेटल। अब metal oxide and non metal oxide. दूसरा हम लोग जनरली क्या लिखते हैं स्टार्टिंग में, एसिडिक, और दूसरा क्या बेसिक। तो आप इसे क्रॉस कर लो, मेटल का ऑक्साइड बेसिक और नॉन मेटल के ऑक्साइड के साथ एसिडिक। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं यहाँ क्या है, सोडियम मेटल बहुत अच्छा मेटल है, अल्कली मेटल से बिलोंग करता है, तो इसका ऑक्साइड क्या होगा, बेसिक इन नेचर का होगा। तो वन का क्या होगा, बी। अब देखते हैं कौन सा ऑप्शन है, वन बी सही, वन बी सही। अब देखो सी और डी, बी और सी ऑलरेडी क्या हो गया, कट गया। अब तो फिफ्टी फिफ्टी का मुकाबला हो गया, यानी कि अब चांसेस सही, अ, मतलब ज्यादा हो गई, हमारे क्वेश्चन सही हो सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए A L two O three, अब ए एल टू याद कीजिए आपने देखा था कि बेरिलियम, मैग्नीशियम और यहाँ क्या बोरॉन, अल्युमिनियम, हम लोग क्या करते थे डायगोनल रिलेशनशिप लगाते थे और पढ़ते थे क्या A L two O three का क्या होता है, ऑक्साइड एम्फोटेरिक होता है, यानी कि सेकेंड का क्या डी। अब सेकेंड डी किसमें है, वनली और वनली इसमें है, यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, यानी कि ऑप्शन डी ही राइट आंसर होगा। तो देखिए जितना बड़ा क्वेश्चन था, देखने में लगता है यार बड़ा सा क्वेश्चन है, पता नहीं सॉल्व होगा या नहीं होगा, घबराओ मत, ठीक, ऐसा नहीं है ज्यादा टाइम लगेगा, टाइम भी बहुत कम लगेगा। कुछ लोग जो है इसलिए भी छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं कि बड़ा क्वेश्चन है टाइम ज्यादा लगेगा, नहीं बिल्कुल नहीं लगेगा, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। और देखिए आप कितने आसानी से मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, जय हिंद।